हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे और आपके इस चैनल में। सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप एक C S C V L E हो एंड सी एस सी के माध्यम से अगर आप ई स्टाम्प का काम करना चाहते हैं तो आप किस प्रकार से इसके लिए यूज़र आईडी और password ले सकते हैं। जहां पर आप लोग अपने सी एस सी सेंटर से माध्यम से किसी का भी आप एफिडेविट और साथ में आप लोग ई स्टाम्प बना सकते हैं। सो अगर आप एक C S C V L E हो और सी एस सी के माध्यम से ई स्टाम्प का सर्विस को एक्टिवेट करना चाहते हैं सो किस प्रकार से करेंगे, सो आज की इस वीडियो में आप लोगों को कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड इसके लिए आप लोगों को करना क्या पड़ेगा, अपने डिजिटल सेवा पोर्टल में लॉगिन हो जाना है। एंड डिजिटल सेवा पोर्टल में आप जैसे ही लॉगिन हो जाते हैं एंड उसके बाद आप लोग को यहाँ पर से ई स्टाम्प लिखकर सर्च कर देना है। e stamp लिखकर आप जैसे ही सर्च करेंगे एंड क्लिक करने के बाद आप लोग को इसका वेबसाइट ओपन हो जाएगा। इसका लिंक आप लोग को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे देंगे। एंड कुछ इस प्रकार से आप लोग को इंडिया ई स्टाम्पिंग सिस्टम का आप लोग को वेबसाइट देखने को मिलेगा, जहां पर से सबसे पहले मेंबर लॉगिन का इंटरफेस आप लोग को देखने को मिलेगा, जो कि यूज़र आईडी और password के माध्यम से आप यहां पर से लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यहां पर से फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो इसके लिए आप लोग को ई स्टाम्प के लिए रजिस्ट्रेशन करना होता है, जिसके लिए आप लोग को यहाँ पर से about India e stamping system में आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आप लोग को इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप लोग को बताते जो भी ई स्टाम्प और साथ में यहाँ पर से एफिडेविट जनरेट होगा वो basically stock holding corporation of India limited के माध्यम से यहाँ पर से जनरेट होगा। तो बेसिकली यहाँ पर आप लोग को बताते सभी स्टेट के लिए ये वैलिड है। एंड यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि स्टेट लिस्ट का आप लोग को यहाँ पर से स्टेट वाइज मेंशन भी किया गया है। तो बेसिकली यहाँ पर से आप लोग को रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप लोग को सिंपल सा प्रोसेस को फॉलो करके आप यहाँ पर से रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, जिसके लिए आप लोग को यहाँ पर से करना क्या पड़ेगा, डाउनलोड के ऑप्शन में आप लोग यहाँ पर से क्लिक करेंगे। डाउनलोड के ऑप्शन में आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आप लोग को इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहाँ पर से आप लोग को फोर ऑप्शन देखने को मिलता है। सबसे पहले ऑप्शन आप लोग को मिलता है application form for stamp duty payment and दूसरा आप लोग को देख सकते हैं आईडी क्रिएशन फॉर्म एंड तीसरा password रीसेट फॉर्म। और यहाँ पर सबसे लास्ट ऑप्शन आप लोग को देख सकते हैं कि एसीसी रजिस्ट्रेशन फॉर्म, जो कि यहाँ पर से न्यू ऐड किया गया है। तो बेसिकली आप लोग को यहीं से आप लोग को फोर ऑप्शन में आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी ई स्टाम्प का रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस होता है वो बेसिकली ओपन हो जाता है। कुछ इस प्रकार से आप लोग को इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहां पर से आप लोग को कुछ बेसिक सा इंफॉर्मेशन फिल करने के लिए होता है। यहाँ पर आप सभी C S C V L E को बता देता हूँ कि जो भी ई स्टाम्प का रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस होता है वह बेसिकली ऑफलाइन ही होता है। यहाँ पर आप लोग को ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने का कोई भी प्रोसेस ई स्टाम्प के लिए बेसिकली नहीं है। यहाँ पर आप लोग को बताते कि ये फॉर्म को आप लोग को प्रिंट आउट कर लेना है एंड इसमें आप लोग को बेसिक सा इन्फॉर्मेशन लाइक नाम, father name, PAN card number, bank account number and I F C code और जो भी आप लोग को यहाँ पर से अदर डिटेल है, सारी डिटेल को आप लोग को मेंशन कर लेना है। एंड इसके साथ आप लोग को कुछ रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट लाइक जैसे रेसिडेंट प्रूफ, आईडी प्रूफ और साथ में यहाँ पर से बैंक प्रूफ, इस प्रकार से आप लोग को डॉक्यूमेंट को अटैच करने के लिए होता है। एंड उसके बाद आप लोग को जितने भी यहाँ पर से फॉर्म कॉपी एंड साथ में अटैच डॉक्यूमेंट है, सारी को आप लोग को यहाँ पर से करना क्या, स्कैन कर लेना है। एंड उसके बाद आप लोग को जो भी आपके CSC के डीएम होते हैं उनसे आप लोग को कांटेक्ट करना है या फिर उनके मेल में आप लोग को मेल कर देना है। एंड उसमें आप लोग को मेंशन कर लेना है कि हमें ई स्टाम्प की यूज़र आईडी और password चाहिए। अब सारी चीज़ें को आप जैसे ही मेंशन करके मेल कर देते हैं, अगर आप एक अच्छे कैटेगरी के CSC VLE में आते हैं, देन उसके बाद आप लोग को जो भी इसका ई स्टाम्प का यूज़र आईडी और password होता है वो बेसिकली आप लोग को मेल में रिसीव्ड हो जाता है। और साथ में आप लोग को जो भी मोबाइल नंबर आप मेंशन किए होंगे उस मोबाइल नंबर पे आप लोग को यूज़र आईडी और password को भेज दिया जाता है। एंड उसके बाद इसमें आप लॉगिन करके आप किसी का भी ये स्टाम्प और साथ में आप एफिडेविट को बना सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से अगर आप एक CSC VLE हो और CSC के माध्यम से ई स्टाम्प को सर्विस को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो I hope आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें एंड साथ में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप लोग को इससे रिलेटेड कोई भी आप लोग को इंक्वायरी चाहिए तो आप मुझे comment कर सकते हैं, जिसका रिप्लाई आप लोग को इंस्टेंट मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।